नमस्कार स्वागत है आपका हमारे इस खास इशो पर और मैं हूँ प्रेणना हम सभी को धाबे का खाना बहुत पसंद होता है मसालिदार करी का स्वादिष्ट स्वाध ही हमारे मूँ में पानी ला देता है लेकिन हर बार जब हम उनके भूजन की लालसा रखती है तो हम सभी एक धाबे पर निखुजा सके इसलिए हमने धाबा स्टाइल पनीर की इस स्वाधिष्ट रेसिपी ठूंडी है जो आपके लिए बहतरी धाबा स्वाध और पनीर लेकर आएगी तो आईए आपको बताते हैं धाबा स्टाइल पनीर बनाने की समगरी 250 ग्राम पनीर, नमक, आधा टीस्पून लाल मिर्श पाउडर, एक जो थाई टीस्पून गरम मसाला, दो चुटकी हल्दी पाउडर, दो टेबल स्पून घी, दो टेबल स्पून तेल, एक टेबल स्पून जीरा, एक तेज पत्ता, दो दाल चीनी की छडे, दो पिसीपी इल पाउड़ी, पाँच नौन, छे कारी मिर्श के दाने, एक टीस्पून धन्या के बीज, चार सुखी लाल मिर्श, तीन प्यास, टुक्डू में कटा हुआ, छे बारेक कटी हुई लहसुन, तीन हरी मिर्श, बारेक कटा हुआ, एक टेबल स्पून धन्या पाउडर, एक पाउडर, कद्दू कस करके, स्वादानुसार नियमाग, आधा कब दहे, एक टीस्पून कसूरी में थी, एक टीस्पून गरम मसाल, तो चलिए आपको बताते हैं धावा स्टाइल पनीर बनाने की विदी, सबसे पहले 250 ग्राम पनीर ले और क्यूब्स या किसी भी आकार में काथें, अब पनीर को मैरिनेट करने के लिए इसमें एक छोटा चमच नमक, आधा छोटा चमच लान मिर्श पाउडर, एक चोथाई छोटा चमच गरम मसाला और दो चुटके हल्दी पाउडर डालकर अच्छी तरह से मिलाएं, एक पैन को मध्धम आज पर रखें और उसमे दो टेबल स्पून घी डालकर इखनाएं, दैन में पनीर डालकर दो मिनट तर सभी तरह से अच्छी से भूल लेजें, एक और पैन को मध्धम आज पर रखें और उसमें दो टेबल स्पून तेल और एक टेबल स्पून घी डालकर गरम करें, अब इसमें एक छोटा चमच ज धनिया, तीन सूखी लाल मिर्च डाले, धीमी आज पर खुश्पुदार होने तक भूले, अब तीन बारीक कटे प्यास डालकर सुनहरा होने तक भूले, प्यास की अच्छे से भूलने के बाद इसमें एक एंच कद्दुकस किया हुआ द्रक, छे बारीक कटे हुई लहसं की गलियां डालकर सभी चीज़ों को फून ले, अब इसमें तीन टुकडे हरी मिर्च, एक बड़ा चमच धनिया पाउडर, एक बड़ा चमच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चूटा चमच हंती पाउडर, एक चूटा चमच जीरा पाउडर, दो बड़े चमच बेसर डाले, सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिला ले, और धीमी आज पर खुश्पदार होने तक भूले, तीन कद्दुकस किया हुआ टमाटर, स्वादानुसार नमक डाले, और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला ले, अब इस पर ठकल लगाकर दो मिनट तक तेल छोड़ अब इसमें एक टीज़ों कुटी हुई कसुवल में एक टीज़ों गरम मसाला डाले और अच्छी तरह मिला ले और अच्छी तरह मिला ले और धनिया डाले पनीर मसाला परोसने के लिए तैयार है और आप इसका अनल्द ले सकते हैं तो ऐसे ही शांदार रेस्पीज जानने के लिए देखते रहे हमारा शोड़ हन्यवाद